राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह, बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। अब हम सावन मास के महात्म्य का 23वाँ अध्याय सुनेंगे। अब तक हमने 22 अध्याय सुने हैं। आशा करती हूँ आपको सभी अध्याय अच्छे लग रहे होंगे। अगर आपका कोई भी अध्याय सुनने से छूट गया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक छोड़ दूंगी, आप वहां से अपना छूटा हुआ अध्याय सुनकर पुण्य लाभ कमा सकते हैं। और हमेशा की तरह आपसे एक करुण रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। आइए अब हम सावन मास के महात्म्य का 23वाँ अध्याय सुनते हैं। इस अध्याय में आज मैं आपको सावन मास की एक सच्ची कहानी सुनाऊंगी। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक राजा अपनी दो रानियों के साथ रहता था। बड़ी रानी बड़ी ही सीधी, सरल, दयालु, आस्तिक प्रवृत्ति की थी। उसके उलट छोटी रानी गुस्सेल और नास्तिक प्रवृत्ति की थी। एक बार की बात है, सावन मास का महीना आया तो बड़ी रानी ने सावन मास का स्नान और व्रत करने के लिए छोटी रानी से कहा। तब बड़ी रानी ने दासी को कहकर पूजा की दो थालियां जमवाई, एक थाली खुद के लिए और दूसरी थाली छोटी रानी के लिए। बड़ी रानी ने दासी को भेजकर छोटी रानी को सावन मास के पूजा के लिए बुलाया। छोटी रानी बड़ी रानी के महल में आई। बड़ी रानी ने छोटी रानी से कहा कि बहन, सावन मास में भगवान महादेव के मंदिर में पूजा करने के लिए चलना है। मैंने दो थालियां जमवाई है, एक थाली तुम्हारे लिए और एक थाली मेरे लिए। चलो हम भगवान महादेव के मंदिर में चलकर पूजा करते हैं। लेकिन छोटी रानी ने बड़ी रानी से कहा कि जीजी, मुझे इन सब बातों में विश्वास नहीं है, और ऐसा कहकर उसने पूजा की थाली जोर से उठाकर फेंक दी। वह थाली जाकर अस्तबल में गिरी। बड़ी रानी कुछ नहीं बोली। बड़ी रानी ने महल में ही महादेव जी का मंदिर था। बड़ी रानी ने अपनी दासी को साथ लेकर पूरे विधि विधान से भगवान महादेव और माता पार्वती जी की पूजा करी और संकल्प लिया। इस तरह बड़ी रानी पूरे सावन मास में स्नान, व्रत और पूजा पाठ करती रही और दान पुण्य करने लगी। राजा के कोई संतान नहीं थी। तब एक दिन राजा ने एक महात्मा जी को महल में बुलाया और संतान न होने का कारण पूछा। तब उस महात्मा ने राजा को बताया कि हे राजन, आपके घर में दोष है, उसी दोष के कारण आपके यहाँ संतान नहीं हो रही है। इसलिए आपको अपने पूरे परिवार के साथ महादेव जी और माता पार्वती जी की पूजा करनी चाहिए।
उसी रात राजा को स्वप्न में आकर महादेव जी ने कहा कि हे राजन, तेरी छोटी रानी ने मेरे व्रत का अनादर किया है, उसे तुम नगर से अपनी जिंदगी से निकाल दो। अगर वह तुम्हारे साथ इस महल में रहेगी तो तुम्हें कभी भी संतान सुख की प्राप्ति नहीं होगी। इसके अलावा तेरे राज्य में कई प्रकार की पीड़ाएं भी आएगी। सुबह जब राजा सोकर उठा तो राजा ने अपने स्वप्न वाली बात बड़ी रानी को बताई। तब राजा ने छोटी रानी को महल से ही नहीं बल्कि अपने राज्य से ही निकाल दिया। इस तरह पूरा सावन मास बीत गया। तब सावन मास की पूर्णिमा के दिन जब अस्तबल में कर्मचारी अस्तबल की सफाई करने के लिए पहुंचे तो उन्हें वहां पूजा की थाली गिरी हुई मिली, जो सोने चांदी की मोहरों से भरी हुई थी। कर्मचारियों ने जाकर राजा को पूरी बात बताई। तब राजा ने आदेश दिया कि उन मोहरों को राजकोष में जमा करवा दो। उधर बड़ी रानी जब पूजा करके अपने महल में आई तो उसने देखा कि उसकी पूजा की थाली भी सोने चांदी हीरे जवाहरातों से भरी हुई थी। उनके ऊपर माता लक्ष्मी टूटी थी। दूसरी तरफ छोटी रानी जहां भी जाती वहां अपशकुन हो रहा था। छोटी रानी चलते चलते एक जंगल में पहुंची। वहां एक छोटा सा बगीचा था। छोटी रानी जैसे ही उस बगीचे में पहुंची तो वह बगीचा सूख गया। छोटी रानी आगे चल दी। आगे उसे एक बावड़ी दिखाई दी। छोटी रानी को बहुत प्यास लगी थी। वह पानी पीने के लिए जैसे ही बावड़ी में उतरी तो बावड़ी का पानी भी सूख गया। इस तरह छोटी रानी आगे चल दी। आगे जाने पर उन्हें एक गांव दिखाई दिया। उस गांव में एक कुम्हार का घर था। छोटी रानी उस कुम्हार के घर पर पहुंची तो कुम्हार चाक पर बर्तन बना रहा था। जैसे ही छोटी रानी की नज़र चाक पर पड़ी तो चाक पर से टूटे फूटे कलश उतरने लगे। तो कुम्हार ने कहा कि पता नहीं किस अपशकुनी की नज़र मेरे चाक पर पड़ी है जो मेरे चाक पर टूटे फूटे कलश उतर रहे हैं। छोटी रानी को वहां से भी आगे जाना पड़ा। छोटी रानी आगे पहुंची तो उसे एक ग्वाले का घर दिखाई दिया। उस समय वह ग्वाला अपनी गाय को दूह रहा था। जैसे ही छोटी रानी की नज़र गाय पर पड़ी तो गाय ने दूध देना बंद कर दिया। तो वह ग्वाला भी बोला कि पता नहीं किस अपशकुनी की नज़र मेरी गाय पर पड़ी है जो मेरी गाय ने दूध देना ही बंद कर दिया। छोटी रानी यह सुनकर और भी उदास हो गई। छोटी रानी वहां से भी आगे चल दी। आगे वह एक जंगल में पहुंची। जंगल में छोटी रानी को एक कुटिया दिखाई दी। उस कुटिया के पास में सेब, केले आम का पेड़ था। छोटी रानी को बहुत भूख लगी थी। उसने जैसे ही फल खाने के लिए हाथ बढ़ाया तो सभी पेड़ों के फल अचानक से गायब हो गए और पेड़ भी सूख गया। उस कुटिया के पास ही तरह तरह के फूलों का बगीचा था। छोटी रानी की नज़र जैसे ही बगीचे पर पड़ी तो बगीचे के सारे फूल मुरझा गए और घास भी सूख गई। भूख और प्यास से व्याकुल छोटी रानी उस कुटिया के भीतर चली गई और उसने अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया। थोड़ी देर के बाद उस कुटिया में जो संत महात्मा रहते थे वे वहां आए। उन्होंने देखा कि उनके फलों फूलों का पेड़ सूख गया, पूरी बगिया सूख गई, बावड़ी सूख गई, कुटिया भी अंदर से बंद है। तो महात्मा जी ने तीन बार आवाज़ लगाई कि कुटिया में कौन है, जो भी है बाहर आओ। परंतु छोटी रानी तीन बार आवाज़ लगाने के बाद भी उसने न तो कुटिया का दरवाज़ा खोला और न ही वह कुटिया से बाहर आई। तब महात्मा जी ने चौथी बार आवाज़ लगाई कि बेटी जो भी हो तुम बाहर आओ। ऐसा सुनते ही छोटी रानी ने कुटिया का दरवाज़ा खोला और वह कुटिया से बाहर आई और महात्मा जी के चरणों में गिरकर जोर जोर से रोने लगी। महात्मा जी ने पूछा कि बेटी तुम कौन हो? तब छोटी रानी ने पूरी बात बताई। तब महात्मा जी ने थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करी और छोटी रानी के ऊपर जो महादेव जी का कोप था उसको उन्होंने पहचान लिया। तब महात्मा जी ने छोटी रानी से कहा कि बिटिया, तुमने भगवान महादेव के सावन मास के व्रत का अपमान किया है, इसीलिए तुम्हें ये पीड़ा उठानी पड़ रही है। बिटिया, तुम सावन मास के स्नान और व्रत करो, तुम्हारा ये सारा दोष दूर हो जाएगा। आज से मैं तुम्हारा पिता हूँ और तुम मेरी बेटी के समान हो। तुम मेरी इस कुटिया में आराम से रहो। इस तरह छोटी रानी ने सावन मास में बचे हुए दिनों का स्नान किया और व्रत किया। भगवान महादेव के व्रत के प्रताप से उधर राजा को छोटी रानी की याद आई। तब एक दिन राजा शिकार खेलते खेलते उसी जंगल में पहुंच गए जिस जंगल में छोटी रानी महात्मा जी के साथ कुटिया में रह रही थी। राजा पूरे दिन शिकार खेल रहा था तो राजा भूख और प्यास से बेचैन था। राजा अपने सैनिकों के साथ उस कुटिया में पहुंचे। तब महात्मा जी ने उनसे आने का कारण पूछा। तब राजा ने कहा कि महात्मा जी, हम शिकार खेलते खेलते रास्ता भटक गए हैं, भूख और प्यास से बेचैन हैं। तब महात्मा जी ने छोटी रानी को भोजन की व्यवस्था करने के लिए कहा। जब रानी भोजन परोस रही थी तो राजा ने उसे पहचान लिया।
राजा ने महात्मा जी को पूछा कि यह महिला कौन है? तब महात्मा जी ने पूरी बात बताई। तब राजा ने कहा कि महात्मा जी, यह मेरी पत्नी है, मैं अपनी रानी को वापस ले जाना चाहता हूँ, आप इसे विदा कर दीजिए। तब महात्मा जी ने राजा से कहा कि हे राजन, मैंने इसे अपनी बेटी के समान ही पाला है। अगर आप इसे ले जाना चाहते हैं तो आप बारात लेकर आइए, तभी मैं इसे विदा करूँगा। तब राजा वापस महल में आए और बैंड बाजों के साथ शाही ठाट बाट से रानी को लेने के लिए आए। महात्मा जी ने छोटी रानी को विदा कर दिया। जब रानी विदा हो रही थी तो उसने महात्मा जी से कहा कि पिताजी, जब मुझे आपकी याद आएगी तो मैं आपसे कैसे मिलूंगी? तब महात्मा जी ने छोटी रानी को फूलों का एक हार दिया और कहा कि जब ये हार के फूल मुरझाने लगे तो समझ जाना कि मैं मुसीबत में हूँ, तुम उसी समय मेरे पास आ जाना। आधे रास्ते में जाते ही हार के फूल मुरझाने लगे। छोटी रानी ने राजा से कहा कि मेरे पिताजी मुसीबत में हैं, इसलिए आप रथ को वापस मोड़ लीजिए। तब राजा रानी वापस महात्मा जी की कुटिया पर पहुँचे, लेकिन महात्मा जी बिल्कुल स्वस्थ थे। छोटी रानी ने महात्मा जी से पूछा कि पिताजी, आप तो बिल्कुल ठीक हैं, फिर हार के फूल क्यों मुरझा गए? तब महात्मा जी बोले कि बिटिया, तुम तो बड़ी ही भोली हो, मैं तो तुम्हारी परीक्षा ले रहा था कि कहीं तुम महल में जाकर मुझे भूल तो नहीं जाओगी। बिटिया, ये तो फूल हैं, थोड़ी ही देर में ये तो मुरझाएंगे ही, इसलिए तुम आराम से जाओ और मेरी कोई चिंता मत करो। तब छोटी रानी महात्मा जी से विदा होकर वापस अपने महल में आई। फिर साल भर बाद जब दोबारा सावन मास का महीना आया तो दोनों रानियों ने राजा के साथ सावन मास का स्नान और व्रत किया। उस व्रत के प्रताप से दोनों रानियों को दो दो सुंदर पुत्र हुए और राजा अपनी दोनों रानियों के साथ इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद बैकुंठ को प्राप्त हुए। आइए अब हम सावन मास के महात्म्य का 23वां अध्याय सुनते हैं। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण जन्माष्टमी व्रत का पूरा वर्णन आएगा। भगवान महादेव सनत कुमार से बोले कि हे सनत कुमार, सावन कृष्ण अष्टमी को वर्ष के चंद्रमा में आधी रात के समय वसुदेव तथा देवकी के यहाँ श्री कृष्ण भगवान का जन्म हुआ। यह महोत्सव इस प्रकार करना चाहिए कि सप्तमी को प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त होकर थोड़ा भोजन करें तथा ब्रह्मचर्य से रहें। अष्टमी को प्रातःकाल निवृत्त होकर नियम पूर्वक उपवास करना चाहिए। जो मनुष्य ऐसा करता है उसके सात जन्मों के पापों से वह छूट जाता है। जो मनुष्य ऐसा करता है वह अपने सात जन्मों के पापों से छूट जाता है। पापों से विरक्त होकर गुणों के साथ जो वास करता है वह समस्त भोगों से रहित उपवास कहलाता है।
उसके बाद देवकी का प्रसूति स्थान बनाना चाहिए। उसे सुंदर कलश फलों और फूलों से सजाना चाहिए। पुष्प, दीप, माला, चंदन, अगर, धूप आदि से सजावट करनी चाहिए। श्री कृष्ण चरित्र तथा गोकुल आदि के चित्र बनाने चाहिए। उसके मध्य षष्ठी देवी सहित श्री कृष्ण जी की मूर्ति स्थापित करनी चाहिए। मूर्ति सोने, चांदी, तांबा, पीतल, मिट्टी, काष्ठ किसी की भी हो सकती है। सुंदर प्रसूति शैया पर प्रसूत पुत्र सहित देवकी की मूर्ति स्थापित करनी चाहिए। पलंग पर सोई हुई देवकी के स्तनों से श्री कृष्ण दुग्धपान कर रहे हों, ऐसी सजावट करनी चाहिए। एक और यशोदा के निकट प्रसूत कन्या का चित्र भी बनाना चाहिए। श्री कृष्ण भगवान के समीप ही हाथ जोड़े हुए यक्ष, किन्नर, विद्याधर सभी देवताओं के सुंदर चित्र बनाने चाहिए और उसके निकट खड़ग चर्मधारी वसुदेव का चित्र बनाना चाहिए। वसुदेव में कश्यप की, देवकी में अदिति की तथा बलदेव में शेष की भावना रखनी चाहिए। यशोदा ने अदिति के अंश से जन्म लिया था। उसी प्रकार से श्री नंद जी भी साक्षात दक्ष प्रजापति के अंश से गर्ग, साक्षात ब्रह्मा जी, गोपियां, स्वर्ग की अप्सराएं, गोप गोपियां, देवता, कंस, कालनेमी, राक्षस, कंस के भेजे हुए राक्षस अर्थात वत्रासुर, धेनुकासुर, कुवलयापीड़ तथा केशी आदि दानवों के अवतार भी बनाने चाहिए। इन सबको तथा यमुना नदी में कालिया नाग तथा श्री कृष्ण भगवान ने जो जो लीलाएं रची थी उन सभी लीलाओं के चित्र बनाने चाहिए। उन सभी का श्रद्धा भक्ति पूर्वक पूजन करना चाहिए। षोडशोपचार विधि से देवकी कांत युक्ता इस मंत्र द्वारा देवकी का पूजन करना चाहिए। इस प्रकार से वसुदेव, वासुदेव, बलदेव, नंद व यशोदा सबका पृथक पृथक पूजन करना चाहिए और चंद्र उदय के समय अर्घ्य आदि समर्पित करना चाहिए। महादेव जी बोले कि हे सनत कुमार, जो भगवान का जन्म उत्सव, अष्टमी का उत्सव विधि पूर्वक करते हैं, उसके लिए ऐसा क्या दुर्लभ है जो प्राप्त न हो सके। उसके लिए सभी सिद्धियां सुलभ हो जाती है। इस प्रकार से पूरी रात जागरण भजन कीर्तन में करना चाहिए और नवमी को श्रद्धापूर्वक योग माया का महो उत्सव करना चाहिए। उसके पश्चात श्रद्धा भक्ति पूर्वक ब्राह्मणों को भोजन कराकर अपनी श्रद्धा अनुसार दूध देने वाली गाय एक ब्राह्मण को दान करना चाहिए और प्रार्थना करें कि यह व्रत करने से मुझ पर भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न हो। मैं भगवान वासुदेव को प्रणाम करता हूँ, मुझे शांति प्राप्त हो, मेरा और मेरे परिवार का कल्याण हो। उसके पश्चात बंधु बांधवों सहित स्वयं भोजन करें। जो व्यक्ति भगवान श्री कृष्ण व योग माया का जन्म महोत्सव भक्तिपूर्वक मनाते हैं तथा प्रतिवर्ष व्रत और पूजन करते हैं, वे धन, पुत्र, पौत्र, आरोग्य, अखंड सौभाग्य के साथ इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को पाते हैं। महादेव जी आगे बोले कि हे सनत कुमार, अब मैं तुम्हें उद्यापन का विधान बताता हूँ, वह भी तुम ध्यान से सुनो।
पहले दिन एक समय भोजन और भगवान का स्मरण करना चाहिए, रात्रि को सोना चाहिए, प्रातःकाल नित्य कर्म करके ब्राह्मणों से स्वस्ति वाचन पाठ कराना चाहिए, आचार्य का वर्ण करके ऋत्वजों का भी वर्ण व पूजन करना चाहिए। उसके बाद सोने की मूर्ति बनाकर मंडप बनाकर सर्वतोभद्र का सुंदर मंडल बनाएं तथा उसमें ब्रह्म आदि सभी देवताओं का पूजन करें। तांबे अथवा मिट्टी के कलश की स्थापना करके उसके ऊपर चांदी, तांबा या बांस का पूर्ण पात्र रखना चाहिए। उस पर भगवान श्री कृष्ण की प्रतिमा रखकर षोडशोपचार विधि के द्वारा भगवान को अर्घ्य देना चाहिए। शंख में शुद्ध पवित्र जल, पुष्प व चंदन रखकर घुटनों के बल बैठकर बोलना चाहिए कि हे प्रभु, आपका अवतार दुष्ट कंस के वध व कौरव दल तथा दैत्यों के विनाश तथा पृथ्वी का भार हटाने के लिए ही हुआ है। मेरे द्वारा अर्पित यह अर्घ्य आप देवकी सहित ग्रहण करें। उसके बाद चंद्रमा को भी श्रद्धापूर्वक अर्घ्य देना चाहिए तथा भगवान श्री कृष्ण की स्तुति करनी चाहिए कि हे जगन्नाथ, हे देवकी वसुदेव पुत्र, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। इस भवसागर से उद्धार करके मेरी रक्षा करें। अगले दिन प्रातःकाल स्नान करके विधि विधान से भगवान का पूजन करना चाहिए। मूल मंत्र से खीर, तिल और घी की 108 आहुतियाँ देनी चाहिए। पुरुष सूक्त के मंत्रों से आहुतियाँ देनी चाहिए। पूर्णाहुति के साथ हवन का शेष कार्य संपन्न करना चाहिए। आचार्य का वस्त्र भूषण से पूजन करना चाहिए। व्रत की पूर्ति हेतु एक सुडोल कपिला गाय एक सुयोग्य ब्राह्मण को दान करनी चाहिए। अधिक दूध देने वाली चांदी के खुर, मोतियों से सजी पूंछ, तांबे की पीठ, कंठ में सोने के घुंघरू, वस्त्र ओढ़े हुए तथा दोहने के प्रयोजन से कांसे का पात्र दक्षिणा सहित गाय दान करने का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। उसके बाद ऋत्वजों को यथा सामर्थ्य दक्षिणा सहित आठ पूर्ण कलश दान करने चाहिए तथा ब्राह्मणों की अनुमति प्राप्त करके बंधु बांधवों सहित समभोजन करें। भगवान महादेव बोले कि हे ब्रह्मपुत्र, इस प्रकार जो उद्यापन करता है वह मनुष्य समस्त पापों से मुक्त होकर देवता तुल्य हो जाता है और इस लोक में पुत्र पौत्र धन धान्य से संपन्न होकर अंत में मुक्ति को प्राप्त होता है। हे सनत कुमार, इस संबंध में मैं तुम्हें एक जन्माष्टमी की एक पुरानी कथा सुनाता हूँ। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक किसान था जिसका नाम किशन था। उसके पास थोड़ी सी जमीन का टुकड़ा था और एक बैल था। किशन उसी में संतुष्ट था। चटनी रोटी खाकर वह बहुत खुश रहता था। वह भगवान श्री कृष्ण का परम भक्त था। वह रोज कृष्ण भगवान की स्तुति किया करता था। लेकिन उसका पड़ोसी किशन से बहुत जलता था। किशन का एक पड़ोसी था जिसके पास बहुत सी जमीन थी, ट्रैक्टर, ट्रॉली, गाड़ी, घोड़े, बंगला सभी कुछ था।
लेकिन वह संतोषी जीव नहीं था। इतना होने पर भी वह खुश नहीं रहता था। किशन के पास कुछ नहीं था, फिर भी वह खुश रहता था। किशन हमेशा अपने बैल से बातें किया करता था। एक दिन किशन के पड़ोसी ने सोचा कि यह बैल ही इसकी खुशी का राज है, क्यों न मैं इसका बैल खरीद लूं। तब एक दिन किशन का पड़ोसी किशन के पास आया और उससे बोलने लगा कि क्या तुम यह अपना बैल मुझे बेचोगे? तब किशन ने अपने पड़ोसी से कहा कि नहीं, मैं अपना बैल किसी को नहीं बेचूंगा। इस बात से पड़ोसी नाराज हो गया और क्रोधित होकर उसने अपने नौकरों से किशन की फसल जलवा दी। किशन जब सुबह सोकर उठा तो उसने अपनी फसल जली हुई देखी तो वह दुखी हो गया। थोड़ी सी जमा पूंजी थी जिसी से उसका गुजर बसर चल रहा था। तब एक दिन उसने अपने बैल बेचने का निर्णय लिया। किशन के पास कुछ चांदी के सिक्के थे। किशन ने सोचा कि अगर किसी ने ये सिक्के देख लिए तो वे इनको चुरा लेंगे। तो उसने उन सिक्कों की एक पोटली बनाई और बैल के गले में बांध दी। सिक्कों की पोटली बैल के गले में बंधी हुई थी। किशन बैल को हाट में बेचने के लिए निकल पड़ा। जब वह जंगल के रास्ते से जा रहा था, पीछे कुछ लुटेरे वेश बदल कर घूम रहे थे। लुटेरों ने देखा कि बैल के चलने पर एक एक चांदी का सिक्का गिर रहा है। किशन को इस बात का मालूम नहीं था, क्योंकि किशन ने जो सिक्कों की पोटली बैल के गले में बांधी थी, उस पोटली में एक छेद था जो बैल के चलने पर एक एक सिक्का गिर रहा था। किशन को इस बात का मालूम नहीं था। लुटेरों ने जब बैल के चलने पर सिक्के गिरते हुए देखे तो उन्होंने सोचा कि यह चांदी के सिक्के देने वाला बैल है। लुटेरों ने किशन से पूछा कि क्या तुम यह बैल हमें बेचोगे? किशन ने कहा कि हाँ, मैं तो इसे हाट में बेचने के लिए ही ले जा रहा था। तब लुटेरों ने उसे 500 चांदी के सिक्के देकर बैल खरीद लिया। किशन बहुत खुश हुआ। उस दिन जन्माष्टमी का दिन था। उस दिन उसका व्रत था। वह घर आया। घर आने के बाद उसने उन पैसों से खूब सारी गायें खरीदी, क्योंकि उसे मालूम था कि गायें कृष्ण भगवान को बहुत प्रिय होती है। किशन ने गायें खरीदी और वह दूध दही बेचने का कारोबार करने लगा। दिन दूनी रात चौगुनी वह तरक्की करने लगा। कुछ ही दिनों में उसका घर नया हो गया, गाड़ी, नौकर चाकर सभी हो गए। फिर एक दिन उसने बहुत सुंदर लड़की से विवाह कर लिया।
दो वर्ष बाद ही उसे दो सुंदर पुत्र हुए, लेकिन उसका पड़ोसी आज भी उससे जलता था। कहते हैं न, जाको राखे साई या मार सके न कोई। जिसके ऊपर भगवान श्री कृष्ण के आशीर्वाद का हाथ होता है, फिर वह तो धरती, पाताल और आकाश में कोई नहीं जो उसका बाल भी बांका कर सके। तो हे कृष्ण भगवान, जैसा आपने उस किसान की मदद करी वैसी सबकी करना, कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुक्कारा भरने वाले की। इस तरह आज मैंने आपको सावन मास के महात्म्य का 23वाँ अध्याय सुनाया। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।